हेलो एवरीबॉडी, आज का हमारा टॉपिक है semiconductors. Semiconductors are those materials that have conductivity in between that of conductors and insulators. जिनकी कंडक्टिविटी कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स के बीच में होती है उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, semiconductors बोलते हैं। जो कंडक्टर्स होते हैं जैसे कि कॉपर हो गया या जितनी भी मेटल्स होती हैं वो आपकी कंडक्टर्स होती हैं। कंडक्टर्स, इनकी कंडक्टिविटी का जो उल्टा होता है उसे हम बोलते हैं रजिस्टिविटी। रजिस्टिविटी जो होती है इनकी ten raise to power minus six ohm metre से कम होती है, इनकी लेस देन होती है ten raise to power minus six ohm metre से। जैसे कॉपर हो गया, आ, सोडियम हो गया, आयरन हो गया, तो ये सब क्या है आपके कंडक्टर्स हैं। जो इंसुलेटर्स होते हैं इनकी जो रजिस्टिविटी होती है वो ten raise to power six ohm metre से, रूम टेम्परेचर की बात कर रहे हैं हम, रूम टेम्परेचर पे ten raise to power six ohm metre से ज़्यादा होती है। इंसुलेटर्स में जैसे आपका वुड हो गया या आपके पॉलीथीन हो गई, क्लॉथ हो गया, ये सब इंसुलेटर्स होते हैं, प्लास्टिक हो गया। और इनके बीच में जो होती है यानी कि ten raise to power minus six ohm metre से तो ज़्यादा और ten raise to power six ohm metre से कम जो होती है वो होती है आपकी semiconductors की रजिस्टिविटी। तो semiconductors जो होते हैं वो इन बिटवीन होते हैं कंडक्टर्स एंड इंसुलेटर्स। semiconductors जो है वो टू टाइप्स के हो सकते हैं, या तो वो एलिमेंट की फॉर्म में होंगे, जैसे एलिमेंट, एलिमेंट में कौन-कौन से होते हैं, जैसे कि silicon हो गया, germanium हो गया या टिन हो गई, ये सब क्या है एलिमेंट की फॉर्म में है। और भी कुछ होते हैं इससे अलग जो है कंपाउंड की फॉर्म में हो सकते हैं semiconductors. कंपाउंड्स की फॉर्म में होते हैं आपके, जैसे गैलियम आर्सेनाइड हो गया, इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ जो 12th लेवल में इंपॉर्टेंट है, गैलियम आर्सेनाइड हो गया या कैडमियम सल्फाइड हो गया। तो ये जो है टू टू एलिमेंट्स के कंपाउंड बने हुए हैं, तो कंपाउंड की फॉर्म में भी हो सकते हैं semiconductor और एलिमेंट की फॉर्म में भी हो सकते हैं। जो एलिमेंट की फॉर्म में होते हैं उनकी खासियत ये होती है कि उनकी <coughs> जो वैलेंसी होती है वो 4 होती है। फॉर एग्जांपल अगर हम silicon की बात करें तो 14 silicon, तो अगर हम 14 silicon की कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो फर्स्ट ऑर्बिट में 2 इलेक्ट्रॉन्स, सेकंड ऑर्बिट में 8 इलेक्ट्रॉन्स और थर्ड ऑर्बिट में 4 इलेक्ट्रॉन्स। तो 2 8 4, यानी कि आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, आउटर मोस्ट में 4 इलेक्ट्रॉन्स हैं।
यानी कि ये चार इलेक्ट्रॉन्स से ये कोवलेंट बॉन्ड बना सकता है, सिंगल बॉन्ड बना सकता है चारों तरफ से। इसी तरीके से अगर हम germanium का देखें तो 32 इसका एटॉमिक नंबर होता है। तो इस हिसाब से देखें तो फर्स्ट ऑर्बिट में टू इलेक्ट्रॉन्स, सेकंड ऑर्बिट में एट इलेक्ट्रॉन्स और जो थर्ड ऑर्बिट है उसमें हो जाएंगे एटीन इलेक्ट्रॉन्स। तो टू और एट हो गए कितने, टेन और एटीन, ट्वेंटी एट, थर्टी टू में से ट्वेंटी एट जाएंगे तो बाकी बचेंगे फोर इलेक्ट्रॉन्स। तो ये जो फोर इलेक्ट्रॉन्स है ये आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन्स हैं, यानी कि इनमें जो है ज़्यादातर four electrons outer most orbit में होते हैं, जिसकी वजह से ये चारों तरफ से सिंगल बॉन्ड बना लेते हैं। इनकी जो लैटिस स्ट्रक्चर आती है, अब आप ये देखो कि अगर हम अंदर वाले ये टू और एट इलेक्ट्रॉन्स को छोड़ दें तो हमारे को टू और एट यानी कि टेन इलेक्ट्रॉन्स को हमने छोड़ा है, तो इसमें से टेन प्रोटॉन्स को छोड़ देंगे, क्योंकि इसमें आप देखो कि टोटल चार्ज कितना होता है, जीरो। अगर फोर्टीन प्रोटॉन्स हैं, फोर्टीन ही इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अगर हम टेन प्रोटॉन्स को छोड़ दें और टेन इलेक्ट्रॉन्स को छोड़ दें तो इसका चार्ज हम सेंटर में मान सकते हैं प्लस फोर। silicon का चार्ज कितना ले रहे हैं हम सेंटर में, प्लस फोर, इसलिए इसके आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन्स भी कितने ले रहे हैं हम, फोर इलेक्ट्रॉन्स ले रहे हैं। तो ये फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं जो चारों तरफ से सिंगल बॉन्ड बना रहे हैं बाकी के चार silicon एटम्स के साथ में। तो एक और ये silicon एटम है जिसके सेंटर में प्लस फोर चार्ज है, एक electron तो इस वाले silicon का हो गया और एक electron कोवलेंट बॉन्ड में इसका हो गया। इसी तरीके से नीचे भी ये प्लस फोर वाले से कनेक्ट हो जाएगा, एक electron तो इस वाले silicon का था और एक जो है कोवलेंट बॉन्ड में नीचे की तरफ से आ जाएगा, एक यहाँ से आ जाएगा प्लस फोर। तो ये चारों तरफ से सिंगल बॉन्ड बने हुए हैं, एक electron यहाँ से आ जाएगा। तो आप ये देखो इसी तरीके से बाकी के silicon एटम्स के साथ में भी होगा, सबके पास में चार चार इलेक्ट्रॉन्स तो अपने थे और चार चार इलेक्ट्रॉन्स का जो है वो शेयरिंग हो रही है चारों तरफ से। तो ये इसकी लैटिस स्ट्रक्चर आ जाएगी। तो आप ये देखिए कि इस silicon की बात करते हैं, वन टू थ्री फोर ये अपने इलेक्ट्रॉन्स थे और जो शेयरिंग से मिले हैं कोवलेंट बॉन्ड बना के वन टू थ्री फोर, तो टोटल मिला के इसका ऑक्टेट पूरा हो गया। ऑक्टेट का मतलब आउटर मोस्ट ऑर्बिट में अब कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए हैं, एट इलेक्ट्रॉन्स हो गए हैं। यानी कि अब इसके जो है जो और किसी से ये रिएक्शन नहीं करेगा, इसकी जो है वैलेंसी पूरी हो गई है। फोर इलेक्ट्रॉन्स अपने थे, फोर इलेक्ट्रॉन्स इसने सिंगल बॉन्ड बना लिए हैं। तो इसी फिगर को हम इस तरीके से भी दिखा सकते थे कि silicon ने इधर से भी सिंगल बॉन्ड बना रखा है, इधर से भी बना रखा है, इधर से भी, इधर से भी, हर तरफ से silicon के साथ में ही क्या बना रखा है, सिंगल बॉन्ड बना रखा है। और बाकी के silicon एटम्स ने भी इसी तरीके से कर रखा है। तो ये जो है इसकी लैटिस स्ट्रक्चर हो गई। तो ज़्यादातर हम देखते हैं कि इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स कम है, इलेक्ट्रॉन्स जो है वो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये बॉन्ड में है, ये बाउंड है, तो बॉन्ड electron है, तो बॉन्ड electron का जो है वो अंदर बाउंड होता है, ये कंडक्टिविटी में कोई हेल्प नहीं करता electron, ये electron जो है मतलब करंट को फ्लो करने में कोई हेल्प नहीं करता। लेकिन जैसे जैसे हम इसका टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो क्या होता है कि कोई ना कोई electron बाहर जंप कर जाता है। जो electron बाहर जंप कर जाता है उसे हम बोलते हैं फ्री electron. तो ये हो गया फ्री electron, ये इधर उधर मूव कर सकता है और ये जो है इसकी कंडक्टिविटी में हेल्प करता है। जहां से ये electron बाहर आया है वहां पे एक खाली जगह बच जाएगी, बॉन्ड जो है वहां पर उस बॉन्ड में एक वैकेंसी आ जाएगी, उस वैकेंसी को, उस खाली जगह को हम क्या बोलते हैं, होल बोलते हैं। तो ये हो गया आपका होल। तो एक electron बना तो साथ में एक होल भी बना। इसी तरीके से कहीं पर भी एक electron अगर बाहर जंप कर जाएगा तो वो फ्री electron हो जाएगा, तो वहीं पर एक होल भी बन जाएगा। तो जितने इसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उतने ही holes होते हैं। अगर ये प्योर है तो, प्योर semiconductor है तो, तो प्योर semiconductor को हम बोलते हैं intrinsic semiconductor. तो ये हो गया आपके पास में intrinsic semiconductor या intrinsic silicon. और एक्सट्रिंसिक क्या होता है, अगर इसमें हमने कुछ इंप्योरिटी मिला दी है, ट्राइवेलेंट या पेंटावेलेंट इंप्योरिटी मिला दी है, ट्राइवेलेंट जैसे कि बोरोन या एल्यूमिनियम, और पेंटावेलेंट जैसे कि, आ, जैसे फास्फोरस हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है, तो ये क्या हो जाएगा, एक इम्प्योर semiconductor हो जाएगा। और इम्प्योर को तब हम बोल देंगे extrinsic semiconductor. तो उसके बारे में हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में पढ़ेंगे, intrinsic और extrinsic semiconductor में क्या डिफरेंस है। वैसे जो semiconductors हैं इनका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स में। आ, इससे डायोड बनते हैं, ट्रायोड बनते हैं, मतलब ट्रांजिस्टर्स बनते हैं और आ, सेल्स बनते हैं, ठीक है, या सोलर सेल वगैरह बनते हैं। तो इनसे बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स जो है इन्हीं के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, semiconductors पे ही डिपेंडेंट होते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।